सरकार ने एक बहुती बड़ी योजना लॉंच की थी जिसका नाम है आईशमान भारत योजना जिसके तहत कोई भी फेमिली को 5 लाक रुपे तक का हेल्थ इंसुरेंस कवर करवा सके इसमें दोस्तों आप अपने फेमिली मेंबर के किसी भी सोदिशक को अगर कोई भी हेल्थ क प्रोलम हो तो नजदीक में गौर्मेंट या फिर अभी तो प्राइवेट में भी लागो हो चुका है कोई भी हस्पिटल में जाके आप अपना इलाज फिर में करवा सकते हो इसके लिए आपको नहीं किसी को पैसे देने होंगे दोस्तों ये पैकेज है जो कि 5 लाक रुपे जाती जन्रगाना में आप अगर थे तो आपका नाम अलेडी एंटर है इसमें तो दोस्तों बात ये आता है कि अगर आपका नाम एंटर है तो आपको पता कैसे चलेगा आपको कैसे चेक करना होगा अगर आपके नाम अलेडी आते हैं तो आपको अपना हेल्थ कार कैसे बना वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको इस वीडियो को एक लाइक कर दाना है अगर इस चनल पर पहली बार आप भीजिट कर रहे हो तो यह सब्सक्राब का बटन जो रेड़ देखेगा दर क्लिक करने के बात साइट में जो घंटा हैगा क्लिक करके आल पे क्लिक कर दाना CSC, CSP और EDST का काम लेने के लिए और उसके बारे में सही इंफरमेशन जानने के लिए आप हमारे टेलिग्रम गूरूप में जोइन हो सकते हो उसमें आपको जोइन होने के लिए कोई चार्ज़ नहीं लएगा साथ में दूस्तों इंस्टाग्राम पर भी अभी ताका आपने इन पर जान सकते हो कि अपने CSC Center में भी आयुश्मान भारत योजना के तहत आप हर एक फेमिली को health card यानि के golden card का apply कर आ सकते हो तो जले जानते हैं कि आयुश्मान भारत योजना के तहत आपको जो 500 L2 का health insurance मिलेगा आप उसका लाव कैसे उठहूआ सकते हैं तो सबसे पहले आपको एक website पर आना होगा इसका link आपको इस वीडियो की description box पर मिल जाएगा दोस्तो ये scheme जो है purely central government है PMJAY.gov.in पर जाना होगा PMJAY का मतलब है दोस्तो प्रदान मंत्री जन आरोगियो योजना तो दोस्तो इस website पर आने के बाद आपको देख सकते हो इदर एक grievance portal है और site में जो है दोस्तो I am eligible तो इधर click करने के बाद आप अपना नाम check कर सकते हो अगर आपका नाम नहीं है तो आप क्या करोगे आगे वीडियो में आपको पता चल जाएगा तो सबसे पहले आपको अपना एक mobile number टाइप कर लाना है mobile number टाइप करने के बाद ये वाला जो capture है दोस्तो इधर आपको fill करना है mobile number और ये capture आपको इधर डालने के बाद इधर एक generate OTP का option आपको देखने को मिल जाएगा इधर आपको जैसे ही क्लिक करने के बाद आपकी mobile पर एक OTP आएगा जो कि आपको इधर enter करना होगा OTP को enter करने के बाद नीची आपको एक checkbox पर आपको क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद submit के button पर आपको क्लिक करना होगा जैसे हैं आप इधर क्लिक करोगे दोस्तों आपको और पेज नजर आ जाएगा जो कि आपको सर्च में आपको काम आएगा सबसे पहले दिखना होगा दोस्तों आपको सर्च में यानि कि अगर सर्च करोगी आपका नाम निकलता है तो दूस्तो आप eligible होते हो और आपको उसके बाद process जो है आपको health card बनाना होगा जो की golden card कहा जा सकता है चेक करने के लिए सबसे पहले select state पर आपको click करना होगा और अपना जो state है वो select करना होगा नीचे दूस्तो option है select category का आप कौन से वे पर आप search करना चाहते हो आप अपने नाम के द्वारा या फिर अपना hhd नमबर के द्वारा check करना के चाहते हो तो हम जैसे की search by name पर click करेंगे और name पर हमारा नाम लिख देंगे ठीक है आप अपना नाम लिख सकते हो name को लिखने के बाद आप अपना father का नाम में लिख सकते हो नहीं तो दूस्तो आप एक बैटर हैगा अपना pin को लिख दीजे और village लिख दीजे इतना लिखने के बाद ये वह बहुत ही ज्यादा filter हो जाएगा उसके बाद दूस्तो आपको search के बटन पर click करना होगा जैसी है आप search के बटन पर click करोगे site में आपको कुछ results आपको देखने को मिल जाएगा देखे दोस्तो इसमें आपको कौन सा नाम पहचाने के लिए आपको इधर family details का एक option देखने को मिल जाएगा इधर click करने के बाद आप अपने family member में जितना member है उनका नाम age के सहित आप इधर देख सकते हो देख सकते हो कौन female या फिर male है और उनका age क्या है सारा कुछ इधर आपको नजर आ जाएगा दोस्तो इधर जो golden card के बात कर रहे हैं जो की health card भी कह सकते हैं इसको तो उसका जो card है दोस्तो individually यानि की separately बनता है अगर आपके family में 5 जन या फिर 6 जन रहते ह हो तो आपको हर एक को एक कार्ड दिया जाएगा लेकि दोस्तो आपको एक condition है 5 लाक रुपए आप हर कार्ड को यानि की सब कार्ड को मिला के आपको खर्शी करने होगे ऐसा ने कि आपको एक एक लोग को 5-5 लाक रुपए का health insurance मिल सकता है ऐसा नहीं है आप अपने किसी भी सदस्य को इलाज करवा सकते हो लेकिन आपकी टोटल फांच लाक में से वो खर्चा हो जाएगा लेफ्ट में देख सकते हो अपना details और दोस्तो इसको आप अपने mobile में SMS के जरिये मंगाना चाहते हो तो इधर आपको एक option आएगा get details on SMS इधर आपको क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद जिस mobile पर आप मंगाना चाहते हो उस mobile को फिल करना है इधर और यह जो capture है दोस्तो इधर यह capture को आपको इधर लिखना है और submit के बटन पर क्लिक करना है mobile number रखेपचा को देने के बाद आपको submit के बटन पर क्लिक करना होगा जैसे है अब दोस्तो submit पर क्लिक करोगे आपकी mobile पर एक SMS आएगा जो कि यह details महजूत होगा अब देख सकते हो SMS has been sent to your mobile successfully तो दोस्तो जैसे कि अभी पता चलगा कि आप eligible होगे हो अभी आपको health card apply करना होगा वो कैसे करना है उसके बाद बताओंगा दोस्तो जिनका नाम इसमें महजूत नहीं है वो क्या करेंगे और कैसे करने के बाद उनका नाम को इधर add करेंगे दोस्तो golden card वनवाने के बाद कुछ इस तरह दिखीगा जैसे ही मालो अपनी family member हो या फिर आप खुद क्यूं नहों जबी आपको health का issue हो तो आप अपनी नस्दीग में कोई भी hospital यानि की government या फिर private hospital में विजिट करोगे तो दोस्तो आपको health cover यानि की आपको प्रदान मंत् दोस्तो आप अपना health card जो golden card कहते हैं हम कैसे बनाएंगे तो बनाने का दोस्तो दो ही option है सबसे पहला option है आप अपने नस्दीग में कोई भी सरकारी hospital में जाकि आप भीजिट कर सकते हो उदर जो भी in charge है उनसे बात करके आप अपना golden यानि की आपका health card है बनावा सकते हो इ इसको आपको बनाने के लिए अपने नस्दीग में कोई भी CSC center यानि की customer service center में जाके आपको विजिट करना होगा customer service center और hospital यानि की आपका नस्दीग में government hospital है दो जगा में आपका बन सकता है golden card तो दोस्तो golden card बनाने के लिए आपको अपना एक ID proof और address proof लगेगा जो कि आध health card बन जाता है तो आप अनस्दीग में जो भी hospital में आपका health card दिखाके पांच लाग रुपे तक का benefit ले सकते हो तो दोस्तों अभी बात कर लेते हैं जिनका नाम इस website पर महजूत नहीं है तो वह क्या करेंगे क्योंकि दोस्तों ये 2011 के सामाजिक आर्थिक जाती जनगर नाम में eligible जिसका नाम है तो और लेड़ी इनका नाम एंटर हो चुका है अभी नया एंटर नहीं हो रहा है तो नया लोगों के लिए अगर आपको एंटर करवाना है तो अपने डिश्टिक के चीप डिश्टिक मेडिकाल अफिसर यानि की सीडियमो से जाकि आपको संपर करना और दोस्तों आपको एड़ करने के लिए आपको उनी से ही सारा कुछ इंफर्मेशन मिल जाएगा